Hello everyone, welcome back to my channel और आप देख रहे हैं Divine Tarot 44। आज की वीडियो में हम sagittarius यानी कि धनु धनु राशि वालों के लिए दिसंबर मंथ की रीडिंग करने वाले हैं कि ये जाते हुए साल का आखिरी महीना sagittarius को क्या देके जाने वाला है। तो अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ 22 नवंबर से 20 दिसंबर के बीच में है तो आपकी राशि बैठेगी sagittarius यानी कि धनु। इसके अलावा अगर आपको नाम राशि या लग्न राशि के हिसाब से भी ये राशि सूट करती है तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये एक जनरल प्रिडिक्शन है, जितनी आपके साथ मैच करती है उतनी रखिए, बाकी जाने दीजिए। तो चलिए आपकी वीडियो, आपकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम चेक करेंगे sagittarius की दिसंबर मंथ में आपका फाइनेंस, आपके धन संबंधी मामले कैसे रहने वाले हैं। प्लीज़ डिवाइन गाइड मी, दिसंबर में sagittarius के धन संबंधी मामले कैसे रहेंगे? Please divine guide me. Sagittarius के मनी मैटर्स कैसे रहने वाले हैं दिसंबर मंथ में? Ace of pentacle, the hanged man reverse में आया है, एट ऑफ पेंटिकल। आपका बॉटम ऑफ the deck है एट ऑफ सॉर्ड्स का। तो sagittarius आपके कार्ड कहते हैं कि आप में से बहुत लोग अपने काम की कोई नई शुरुआत भी कर सकते हैं। आप फुल ऑफ आइडिया रहेंगे, काफ़ी एनर्जी आप में रहेगी। The hangman reverse में आया है। अगर कुछ चीज़ें आपको समझ में नहीं आ रही थी, आप किसी ना किसी चीज़ में स्टकनेस फील कर रहे थे, तो उससे भी आप बाहर आएंगे, क्योंकि एट ऑफ पेंटिकल है। आप मुझे अपनी स्किल को इम्प्रूव करते हुए नज़र आ रहे हैं, अपनी धन संबंधी मामलों को आगे बढ़ाते हुए नज़र आ रहे हैं। ठीक है, अभी परेशानी है आप, लेकिन आप उसमें काम करते हैं तो आगे ज़रूर आप बढ़ेंगे, क्योंकि आपका बॉटम ऑफ the deck भी एट ऑफ सॉर्ड्स का है। कहीं ना कहीं आपको काफ़ी प्रॉब्लम महसूस हो रही है। मे बी पॉसिबल कि आपको आपके काम में, अगर आपका बिजनेस है तो आपको उसमें लॉस हुआ हो, या किसी भी तरीके की आप बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद भी आगे ना बढ़ पा रहे हों। अगर आपकी जॉब है तो कुछ लोग मुझे जॉबलेस कंडीशन में भी नज़र आ रहे हैं कि उनकी जॉब नहीं है, अगर है तो उसमें वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम महसूस कर रहे हैं, इतनी ज़्यादा कि उनको लगता है कि अगर कोई दूसरा आए तो उनकी हेल्प करे, वो खुद की हेल्प भी नहीं कर पा रहे हैं। तो ऐसा नहीं है, अगर आपकी ऐसी सोच है तो आप, आपके कार्ड कहते हैं कि आप आगे बढ़ रहे हैं, आपको मेहनत करनी चाहिए, क्योंकि आपका पहला कार्ड एज ऑफ पेंटिकल का था जो कि यही बताता है कि आपको रास्ते तो मिल रहे हैं, आपके पास आइडियाज़ हैं, बस आपको उसमें एक्शन लाने की ज़रूरत है।
अगर आप बीती हुई बातों को लेके बैठेंगे कि मैंने ये काम किया था लेकिन मेरा नहीं चला, अब नया काम शुरू करूँ तो वो भी नहीं चले, तो, तो ऐसा आपको नहीं सोचना है। आपको अपनी स्किल इम्प्रूव करनी है। मुझे इस मंथ में आप में से बहुत सारे लोग आ, कुछ नया सीखते हुए भी नज़र आ रहे हैं। आप में से कुछ लोग स्टूडेंट हो सकते हैं, आप में से कुछ लोग बिजनेसमैन हो सकते हैं, कुछ लोग जॉब में हो सकते हैं या कुछ लोग नई जॉब के बारे में तैयारी कर रहे हो सकते हैं। तो अगर आप मेहनत करते हैं तो आपको मेहनत का फल ज़रूर मिलेगा। एक लाइटली आउटकम निकालते हैं दिसंबर में आपके फाइनेंस, आपके मेहनत जो है वो क्या रंग लेके आती है, क्योंकि नया साल चढ़ने वाला है तो उसका स्वागत पूरे जोश के साथ में कीजिए। आपका कार्ड लाइटली आउटकम आया है, आपका फाइव ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड आया है जो कि ठीक नहीं है। वो यही बताता है कि आपके वर्क प्लेस में कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है। यहाँ पर भी आपका बॉटम ऑफ द डेक जो है वो नाइन ऑफ सॉर्ड्स का आया है। चीज़ें इस वक्त आपके मन मुताबिक नहीं चल रही हैं। मे बी पॉसिबल कोई आपको सामने से चीट कर रहा हो, आपके वर्क प्लेस में कोई ऐसा व्यक्ति हो सकता है जो आपके सामने कुछ हो, पीठ पीछे कुछ हो, और कुछ लोगों को धन संबंधी मामले में कुछ लॉस भी उठाना पड़ सकता है। अगर किसी ने आपका पैसा देना था तो हो सकता है वो वापस ना आए या आपको ऐसा लगे कि आपका पैसा मारा गया है। तो इस वक्त तो sagittarius मालूम नहीं क्यों कार्ड ही ये प्रिडिक्शन कर रहे हैं कि आपके धन संबंधी मामले जो हैं वो ठीक नहीं चल रहे हैं और आप सैडनेस की कंडीशन में हैं। आप में से काफ़ी लोग ऐसे भी हो सकते हैं जो डिप्रेशन में हों और रात में सो भी ना पा रहे हों। आपको बहुत ज़्यादा टेंशन है, लेकिन हिम्मत हारने से कुछ नहीं होगा। हिम्मत रखिए और अपने काम को आगे बढ़ाइए। काफ़ी पॉजिटिव कार्ड मुझे ये लगता है कि अभी कंडीशन अगर बेहतर नहीं है तो कोई बात नहीं, लेकिन आगे आपकी कंडीशन बेहतर होगी। मेहनत करते रहिए, नए नए आइडियाज़ आपके पास हैं क्योंकि एज ऑफ पेंटिकल है, नई शुरुआत आप कर सकते हैं, ईश्वर आपके साथ में है और मेहनत कीजिए, चीज़ों को सीखिए, क्योंकि कंपटीशन है। हो सकता है आप किसी ऐसे काम में हो जिसमें बहुत ज़्यादा कंपटीशन हो, तो आपको ज़्यादा बेहतर करना है, तभी आप आगे बढ़ पाएंगे। टाइम एक सा नहीं रहता है, नया साल चढ़ने वाला है, पूरी एनर्जी के साथ में आगे बढ़िए और अपने काम को बेहतर कीजिए। एक कार्ड आपके लिए निकालते हैं कि फाइव ऑफ सॉर्ड्स क्यों आया। डेफिनेटली आप एक नई शुरुआत करेंगे या कहीं ना कहीं शुरुआत तो है लेकिन आपसे काम में लापरवाही ज़रूर हुई है। मुझे ऐसा लगता है कि आप में से कुछ लोगों ने अपने काम में थोड़ी सी लापरवाही करी है, इसी कारण से लोगों को मौका मिला है आपको चीट करने का या आपके काम में कमियां निकालने का। तो उसमें इस मंथ में आप कुछ को बेहतर करना चाहिए। कुछ लोग आप में से पार्टनरशिप की कंडीशन में भी हो सकते हैं। हो सकता है कि आपके पार्टनर ने आपको चीट किया हो।
आपके वर्क प्लेस में भी कोई ऐसा इंसान हो सकता है कि अगर आप किसी प्रमोशन के लिए आगे आ रहे थे, आपने मेहनत करी है तो किसी ने बीच में आकर कुछ ना कुछ गड़बड़ करी है। तो द फूल का कार्ड आया है तो आपको एक नई शुरुआत दोबारा से करनी चाहिए। दोबारा से अपने काम को जांचिए कि उसमें कहाँ कोई लूप पोल रह गया है। अगर ऐसा है तो उस लूप पोल को ठीक कीजिए और नया साल है, एक नई एनर्जी के साथ आगे बढ़िए तो आपका काम ज़रूर अच्छा होगा। तो sagittarius, ये रीडिंग जो थी आपके फाइनेंस के लिए थी। अब देख लेते हैं कि दिसंबर मंथ में आपके रिलेशनशिप कैसे रहने वाले हैं। Please divine guide me. December month में sagittarius यानी कि dhanu राशि वालों के रिलेशनशिप कैसे रहने वाले हैं। दिसंबर मंथ में sagittarius के रिलेशनशिप कैसे रहेंगे। आपका पहला कार्ड है टेन ऑफ कप का, बहुत ही खूबसूरत शुरुआत है। आप फैमिली चाहते हैं और फैमिली में खुशियाँ चाहते हैं। दूसरा कार्ड है आपका चैरियट का, वो भी बहुत खूबसूरत है। प्रॉब्लम्स हैं लेकिन आप उन प्रॉब्लम से पार पा जाओगे। द फूल जो कि आपके फाइनेंस में भी आया था, एक नई शुरुआत कीजिए लेकिन लापरवाही से नहीं, बहुत अच्छे तरीके से कीजिए। दोनों ही मेजर अरकाना के कार्ड हैं और बहुत ही खूबसूरत हैं। sagittarius, आपके रिलेशनशिप बहुत अच्छे रहने वाले हैं। अगर आप फैमिली में हैं तो और फैमिली प्लान कर रहे थे तो हो सकता है आपको कोई गुड न्यूज़ सुनाई दे। प्रेगनेंसी भी हो सकती है, आपके घर में कोई नया मेहमान भी आ सकता है। एज ऑफ पेंटिकल है, एक नई शुरुआत है। रिलेशनशिप में थोड़ी सी प्रॉब्लम है लेकिन चैलेंजेस हैं, प्रॉब्लम नहीं मैं कहूँगी, चैलेंजेस हैं लेकिन आप उनसे पार पा जाएंगे। और इस बार आप दिल और दिमाग दोनों से सोचेंगे। द फूल का कार्ड एक न्यू बिगनिंग है। आप में से कुछ लोग जो कि सिंगल हैं वो एक नए रिलेशनशिप में जा सकते हैं। अगर आपके रिश्ते में कोई प्रॉब्लम थी तो आप उससे उभर कर बाहर आ रहे हैं किसी नए रिश्ते के लिए। और अगर फैमिली में है तो फैमिली में भी आपका बहुत अच्छा रहेगा। कोई आप में से कुछ लोग अपने परिवार के लिए परचेज भी कर सकते हैं, कुछ नई खरीदारी कर सकते हैं, कहीं आप जा भी सकते हैं। हो सकता है आप अपने पार्टनर को लेके कहीं पर जाएं और आगे आपका बहुत ही अच्छा होगा। लापरवाही को छोड़ दीजिए, रिश्तों में लापरवाही अच्छी नहीं लगती है। एक खूबसूरती के साथ में आगे बढ़िए। जो लोग सिंगल हैं उनके लिए मैं एक ज़रूर चीज़ कहना चाहूँगी, अगर आप किसी से अट्रैक्ट हो रहे हैं या कोई आपकी तरफ अट्रैक्ट हो रहा है तो थोड़ा सोच समझ के करिए, क्योंकि कहीं कमिटमेंट की कमी भी रह सकती है। अगर आप किसी की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं तो भी ठीक है, लेकिन चीटिंग की इस कंडीशन नहीं होनी चाहिए। एज ऑफ पेंटिकल है, आपके रिलेशनशिप के लिए बहुत अच्छे कार्ड आए हैं। फिर भी एक लाइटली आउटकम निकाल लेते हैं कि दिसंबर में आपके रिलेशनशिप के लिए एक लाइटली आउटकम क्या रहेगा।
कंफ्यूजन मत रखिए क्योंकि बहुत सारी चीज़ें बेहतर हैं, अच्छी हैं, तो जो भी होगा सही होगा। Bottom of the deck the star का कार्ड आया है। नई उम्मीद रखिए, आगे नया साल चढ़ने वाला है, सब कुछ बहुत अच्छा होगा। इस मंथ में क्रिसमस भी है तो आप सबको हैप्पी क्रिसमस भी। खूब अच्छे से क्रिसमस सेलिब्रेट कीजिए और आप सब स्वस्थ रहें। एक कार्ड आपकी हेल्थ के लिए भी निकाल लेते हैं कि sagittarius December में आपकी हेल्थ कैसी रहने वाली है। एट ऑफ स्वॉर्ड आया है, जैसा कि आपके काम में आया। आप अपने काम को लेके इतनी ज़्यादा टेंशन, इतनी ज़्यादा चिंता करते हुए नज़र आ रहे हैं कि उससे आपकी हेल्थ पूरी तरह से इफ़ेक्ट होगी। तो अगर कोई समस्या है sagittarius तो उसको सुलझाने की कोशिश कीजिए, ना कि उस समस्या को आप पकड़ कर बैठ जाएं, उससे आप अपना नुकसान ही करेंगे। टाइम किसी के लिए नहीं रुकता है, कोशिशें हमें ज़रूर करनी चाहिए। आपका बॉटम ऑफ द डेक भी नाइट ऑफ पेंटिकल का कार्ड आया है। कोशिशें कीजिए, एक्शन में लाइए अपने काम को, तो सब कुछ अच्छा होगा। तो sagittarius ये रीडिंग थी आपकी December मंथ के लिए। आई होप आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और वीडियो को भी लाइक कीजिए। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, thank you so much.